तो दोस्तों, आपको याद होगा कि अब से दो ही दिन पहले एक वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि इजराइल को पता है कि उसके चारों तरफ सारे दुश्मन हैं, इसीलिए उसके मन में कोई संकोच, कोई शंका है ही नहीं और वो हमेशा इनके लिए तैयार रहता है। लेकिन भारत की स्थिति थोड़ी अलग है। भारत के पास चारों तरफ दुश्मन तो हैं, जैसे कि एक तरफ पाकिस्तान, दूसरी तरफ चीन, लेकिन जो हमारे पड़ोसी हैं ना, वो इतने खतरनाक हैं कि वो दोस्त का चोला पहनकर भारत की पीठ में छुरा घोंपने को तैयार रहते हैं। और ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, ये सच्चाई है। आप इसके लिए इतिहास उठाकर देख सकते हो। जब जब हमारे वो पड़ोसी जो हमें दोस्त कहते हैं, वो जब अच्छा कर रहे होते हैं, उनके वहाँ पर सब चीज़ें बढ़िया चल रही होती हैं, तो वो चीन की गोद में बैठे पाए जाते हैं। लेकिन जब वो संकट में फंसते हैं, जब उनकी लंका लगती है, तो फिर वो भारत की शरण में दौड़े दौड़े आते हैं। लेकिन भारत जब उनकी मदद करता है, वो दोबारा फिर से सही हो जाते हैं। उसके बाद वो फिर से भारत को धोखा देकर चीन के गुणगान गाने लगते हैं। और अगर आपको लगता है कि इतिहास गलत है तो ठीक है, आज प्रेजेंट में आ जाइए, यानी कि वर्तमान में, और इस खबर के बाद आप सब कुछ समझ जाएंगे। दरअसल हुआ यह है कि आप जानते ही हैं, इजराइल हमास का युद्ध चल रहा है और इस युद्ध में बहुत सारे विदेशी नागरिक फंसे हुए हैं, जिसमें भारत के भी कई नागरिक हैं और इसमें नेपाल के भी कई नागरिक हैं। यहाँ तक कि हमास ने कई नेपाली स्टूडेंट को पकड़ लिया था और एक दर्जन से ज़्यादा नेपालियों को मार भी दिया था। इसके बाद नेपाल के सामने एक बड़ा संकट पैदा हो गया था कि हमारे वहाँ पर बहुत सारे नागरिक रहते हैं जो स्टूडेंट हैं या काम करते हैं, ऐसे में इस युद्ध के दौरान उन्हें कैसे निकाला जाए। अब ऐसे में भारत का भी एक ऑप्शन था, क्योंकि भारत ने युद्ध के समय ही ऑपरेशन अजय चला दिया था और इसके तहत पिछले कई दिनों से भारत अपने नागरिकों को इजराइल से सुरक्षित निकाल भी रहा है और हमने बड़ी संख्या में अपने लोगों को भारत वापस ले भी आए हैं। अब इसी बीच आज एक बहुत ही शानदार इमेज निकलकर सामने आई है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये सभी लोग जो भारतीय झंडा पकड़े खड़े हैं, ये भारत के नागरिक नहीं हैं, ये नेपाली नागरिक हैं जो इजराइल में फंसे हुए थे और इनकी जान खतरे में थी, क्योंकि हमास पहले ही एक दर्जन से ज़्यादा नेपालियों को मार चुका है, इन्हें भी मारने से नहीं हिचकिचाता। लेकिन भारत ने दरियादिली दिखाई और इन लोगों को भी ऑपरेशन अजय के तहत निकाल लाए इजराइल से, वो भी पूरी तरीके से सुरक्षित। यानी कि एक बार फिर से भारत ने नेपाली लोगों की जान बचा ली। इतना ही नहीं, बताया तो ये भी जा रहा है कि भारत आने वाले समय में और ज़्यादा नेपालियों को जो फंसे हुए हैं इजराइल में, उन्हें सुरक्षित तौर पर भारत ले आएगा और फिर बाद में उन्हें नेपाल भेज दिया जाएगा। तो ये था भारत का भाईचारा, क्योंकि हम नेपाल को भाई कहते हैं ना, तो हमने अपनी तरफ से नेपाल के प्रति अपना भाईचारा निभा दिया। अब आप कहोगे कि यार नेपाल का एक और बहुत पक्का दोस्त है जिसका नाम चीन है, तो क्या चीन जो दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, अंधा पैसा है उनके पास, फोरेक्स रिजर्व भरे पड़े हैं, खुद की दो दो एयरलाइन चलती हैं, क्या वो नेपाली लोगों को नहीं निकाल पाए इजराइल से? तो आपको बता दूं, कि वो अपने खुद के नागरिकों को धोखा दे चुके हैं, नेपाल का साथ क्या खाक देंगे? अब आप कहोगे कि धोखा? जी हाँ, आप जानकर हैरान होंगे कि चीन ने अपने नागरिकों को सुरक्षित इजराइल से बाहर निकालने से इनकार कर दिया है। साथ ही कई ऑफिशियल्स ने तो ये भी कहा है कि जो भी चीनी नागरिक वहां फंसे हुए हैं, खुद से अपनी फ्लाइट बुक करो और खुद चीन आओ, हम कोई मदद नहीं करेंगे। आप खुद सोचिए कि जो देश अपने नागरिकों का साथ देने को तैयार नहीं है, वो नेपालियों का साथ कहाँ से देगा। ये चीन की फितरत है, लेकिन हमारे पड़ोसियों को ये बात शायद समझ में नहीं आती और इसमें कुछ हद तक गलती नेपाल के लोगों की भी नहीं है। इसका कारण ये है कि चीन देश ही ऐसा है, जब तक वो किसी के साथ बड़ा धोखा ना कर ले तब तक कोई भी उसकी फितरत नहीं समझ सकता। अब आप खुद हमें ले लो, 2016 तक हम चीन को अपना मेन दुश्मन मानते ही नहीं थे, सरकार नंबर वन दुश्मन पाकिस्तान को मानती थी। लेकिन जब हमारे साथ डोकलाम हुआ, फिर उसके बाद 2020 में गलवान हुआ, तब जाकर हमें समझ में आया कि असली चुनौती कौन है हमारे लिए। और इसीलिए जिस दिन नेपाल के साथ चीन ने कोई बड़ा धोखा कर लिया ना, उस दिन नेपाल के लोग भी समझ जाएंगे। बस सवाल ये है कि तब तक बड़ी देर ना हो जाए। हालांकि पूरे मामले पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके बताइएगा।